इन दोर के छोटी गॉल टोली धाना शेतर से पिछले दिनों हम माल के ठेले से हजारों रुपे की कप्रों से भरा काटून चोरी होने के मामले में पुलिस ने मुख्विर की सूचना क्यादार पर हीरन अगर के रहने वाले दो बदमाशों को धर दबोचा है जिन से हजारों र खाने आकर चोरी का मामला दर्च कराया गया था जिसमें फर्यादी हममाल दोरा बताया गया था कि ठेले पर तीन कप्रों से भरे काटून लेकर दुकान पर देने जा रहा था कि तबी ठेला रास्ते में दो बदमाशों दोरा उसका माल चोरी कर फरार हो गए जिसमें कई बताई जा रही है फिलहाल पुलिस ने दोनों ही चोरों से आने चोरी के मामले में भी पूच्टाज कर रही है ताकि शेत्र सहित अने शहर के चोरी के मामले भी खुला से होने की संभावना है यह दिनांक 23 बारा को प्रार्थी रामदास थे अपने साथी हुकूम के साथ सिटी लिंग से तीन कपडों के पार्सल लेकर जा रहे थे हाट ठीला से यश्वन्टी जो है इसके ब्रिज चड़ रहे थे थोड़ा सा ब्रिज चड़ने के बाद इनको थकान लगी हुगी तो यह सब्सक्राइब करते हैं तो जिसमें हमारे अपरात पंजी बद हुआ तो यह दोनों आरों पर क्या करते क्या क्या यह यह उसके बाद तराश पता साजी में हम लोग को फिर वो दोनों आरोपी मिले तो एक है योगेश पिता नाराइन चौक से हैं उम्र बत्तिस साल है यह गोरी नगर के रहने वाले हैं और एक शुबम डागुर है नंदला पिता जी का नाम है इनके यह आदी नात नगर के रह प्राद भी है योगेश के ओपर लगबग 12 प्राद है और शुबम के ओपर लगबग 14 प्राद है चुराया हुआ माल कितने का था कितनी कीमत यह चोरी का माल जो था यह चौरासी हजार रुपय का था और आज इनको मुग्बिर की सूचना पर हम लोगों ने पकड़ा है और झाल